हेलो फ्रेंड्स, क्या आपने कभी सोचा है कि Healthy नाश्ता भी इतना Tasty हो सकता है जो बच्चों को भी पसंद आए और बड़ों को भी? अगर नहीं तो एक बार इसे ज़रूर ट्राई करना। आइए शुरू करते हैं। यहाँ पे सबसे पहले हमने लिए हैं एक कप चावल और आधा कप तुअर दाल, जिसे अरहर की दाल भी कहते हैं, आधा कप मूंग की दाल, येलो दाल, येलो वाली जो दाल होती है, आधा कप उड़द दाल, और इन सबको हम पानी से अच्छे से धो लेते हैं। अब इसमें पानी डाल के हमें इसे भीगने के लिए छोड़ देना होता है। लगभग लगभग हम इसको आधा घंटे भीगने के लिए छोड़ देते हैं। इसको हम ढक देंगे अच्छे से और आधा घंटा पानी में इसे भीगने देंगे। आधा घंटा जब ये पानी में भीग जाएगी तो इसको हम, इसका जो पानी है वो बिल्कुल निकाल के अलग करके इसका पेस्ट बना लेंगे। यानी कि मिक्सी के जार में डालकर इसे खूब अच्छे से हम पीस लेंगे, एकदम महीन पेस्ट बना लेंगे। जैसे हमने यहाँ पे देख सकते हैं पानी निकाल दिया है। इसको अब हम मिक्सी के जार में डाल देते हैं। सारी दालें चावल अच्छे से हमारे फूल चुके थे और ये हमने महीन पेस्ट इसका तैयार कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसका nashta बनाना शुरू करेंगे। अगर आपको अभी ये बैटर ज़्यादा लग रहा है तो आप हाफ बैटर निकाल के अलग रख दें। जितने ज़रूरत है अभी उतने बनाएं आप nashta, फिर बाद में जब ज़रूरत लगे तब आप बना लें। जैसे कि होता है कि किसी टाइम पे कोई खा रहा है, किसी टाइम पे कोई खा रहा है, तो जितना जब जो ज़रूरत हो उतना उतना बैटर लेके इसे बनाते जाएं। बाकी का बैटर फ्रिज में रख सकते हैं। यहाँ पे हमने बारीक कट की हुई गाजर डाल दी, इसमें बारीक कट की हुई शिमला मिर्च डाल दी, साथ में बारीक कट की हुई प्याज, प्याज बिल्कुल ऑप्शनल रहती है। ये हमने बारीक कट करके अदरक रखी है वो भी डाल दी, अदरक भी ऑप्शनल है, जैसे बच्चे स्किप करना चाहें कर सकते हैं। बारीक कट की हुई हरी मिर्च और धनिया ये सब डाल दी। अगर आप वेजीज़ के नाम पे स्वीट कॉर्न या फिर कोई और वेजी बीन्स जैसे कि ऐड करना चाहें तो कर सकते हैं। हमें बैटर थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा था तो हमने वही मिक्सर ग्राइंडर जार धोकर ही हल्का सा पानी डाल दिया है और ये बैटर की कंसिस्टेंसी परफेक्ट तैयार कर ली है। इसमें अब हमने स्वाद के अनुसार नमक, रेड चिली फ्लेक्स या फिर आप कुटी हुई लाल मिर्च भी डाल सकते हैं। ये हमने ड्राई रेड चिली को हल्का सा पीसेस में कट करके डाला है, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। जीरा, चाट मसाला और बस एक पिंच बेकिंग सोडा डालना होता है, है। और उसके बाद इन सबको अच्छे से हम मिक्स करते हुए अपना परफेक्ट बैटर जो है वो तैयार कर लेते हैं। अगर अभी तक आपने मेरी इस रेसिपी को लाइक नहीं किया है तो पहले प्लीज़ लाइक बटन पे प्रेस ज़रूर करना और ऐसी रेसिपीज़ देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।
बैटर तैयार हो चुका है। हम एक appe स्टैंड गैस पे रख देंगे और ऑयल से ग्रीस कर लेंगे, हल्का हल्का ऑयल डाल देंगे। ये हमने राई लिए, थोड़ी थोड़ी राई डाल देते हैं गर्म होने के बाद। ये आपके ऑप्शनल है, अगर आप राई नहीं खाना चाहते तो राई बिल्कुल ना खाएं, स्किप कर दें। उसके बाद अब हम इसमें इस बैटर को, जो appe स्टैंड है जो हमारा गर्म हो चुका है, बैटर को हम इसमें डालते जाते हैं। एक छोटी स्पून ले लीजिए और उससे एक एक स्पून बैटर डाल दीजिए। फ्रेंड्स, मेरी लेटेस्ट अपडेट्स देखते रहने के लिए नोटिफिकेशन बेल आइकन ज़रूर प्रेस करना, ताकि जब भी मैं एक नई रेसिपी लेकर आऊँ आपके पास आ सके। अब इसे हम ढक देंगे और एकदम सिम गैस पे अच्छे से सेकने देंगे। लगभग दो से चार मिनट के बाद इसे हम चेक कर लेते हैं। हमने देखा हमारे अच्छे से सिक गए हैं तो इनको हम पलट देंगे। अगर अभी आपको लगता है कच्चे हैं तो अभी आप एक मिनट और सेक सकते थे। अब इन्हें हम दूसरी साइड से भी इसी तरीके से सेक लेंगे। सारे हम पलट देते हैं। कमेंट्स में ज़रूर बताना आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी और नेक्स्ट रेसिपी आप मेरी कौन सी देखना पसंद करेंगे। हल्का हल्का सा ऑयल और ग्रीस करते हैं और ढक कर इन्हें ऐसे ही दो से चार मिनट सिकने देते हैं। आपको ये बात का ध्यान रखना है कि एकदम सिम गैस पे सेकना, तभी एकदम अच्छे से सिक कर क्रिस्पी गोल्डन ब्राउन होके तैयार होंगे। हमारे देखिए दोनों तरफ से अच्छे से सिक चुके हैं, तो इनको हम प्लेट में निकाल लेते हैं। हमने बिल्कुल एकदम सिम गैस पर ही इन्हें सेका था। आप एक नैपकिन के ऊपर निकाल लीजिए अगर आपको अच्छा लगे तो, जैसे कि नैपकिन अगर हल्का सा भी ऑयल होगा तो वो भी एब्जॉर्ब कर लेगा। वैसे तो हमने ऑयल में सेके ही नहीं है, देखिए हमने कितना कम ऑयल डाला था, उसके बाद भी हमारा ऑयल बच जाता है। हमारी ये रेसिपी बिल्कुल तैयार हो चुकी है, डिश तैयार हो चुकी है, आप देख सकते हैं। इसको आप सॉस से, चटनी से या सॉस से जैसे चाहे वैसे सर्व कर सकते हैं। उम्मीद है फ्रेंड्स आपको पसंद आई होगी। कमेंट्स में बताना मत भूलना कैसी लगी। आप सबसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ मिलती हूँ। तब तक आप इसे अपने घर पे ज़रूर इंजॉय करें। Bye bye.